हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम NTSE stage 1 SAT की प्रिपरेशंस को कंटिन्यू करते हुए अपने chapter is matter around us pure का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, and that is mixtures. Previous session में हमने बात करी है टॉपिक कंपाउंड्स के ऊपर कि कंपाउंड्स क्या होते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती है। इन सभी चीज़ों को हम डिस्कस कर चुके हैं अपने प्रीवियस सेशंस में। तो अब बारी आती है एक नए टॉपिक को डिस्कस करने की, mixtures को डिस्कस करने की कि mixtures क्या होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं। ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं आज के हमारे इस सेशन में। सो आई होप आज के सेशन का जो टारगेट है वो सभी को है एकदम क्लियर। तो अब एक काम करते हैं, जल्दी से फटाफट से अपने सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पर आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर हम चर्चा करने वाले हैं mixtures टॉपिक के ऊपर। तो देखो, सबसे पहले तो आपके दिमाग में एक you know question आएगा कि मैम mixture की एक प्रॉपर डेफिनेशन क्या हो सकती है, एक बेसिक एक ऑथेंटिक डेफिनेशन क्या हो सकती है। तो चलो ठीक है, mixture की एक प्रॉपर डेफिनेशन आप देख ही लो। तो आप देखो यहाँ पे क्या लिखा गया है कि a mixture is a material which is made up of two और मोर Pure सब्सटेंसेस। अब ये सब्सटेंसेस, Pure सब्सटेंसेस क्या-क्या हो सकते हैं? एलिमेंट्स भी हो सकते हैं, कंपाउंड्स भी हो सकते हैं, which are not chemically combined but are physically mixed in any proportion. देखो ऐसा है कि प्रीवियस सेशंस में जब हमने बात करी है एलिमेंट्स के ऊपर, कंपाउंड्स के ऊपर, तो इन दोनों को ही हम क्या बोलते थे, यानी कि एलिमेंट्स और कंपाउंड्स के लिए हम क्या बोलते थे कि ये दोनों के दोनों होते हैं Pure सब्सटेंसेस। एलिमेंट्स क्यों होते हैं? क्योंकि वो बने होते हैं केवल एक ही टाइप के पार्टिकल से, और इन पार्टिकल्स को हम क्या बोलते हैं, एटम्स बोलते हैं। गोल्ड बना होगा सिर्फ अपने रिस्पेक्टिव गोल्ड एटम्स से, इसलिए वो क्या हो जाएगा, एक Pure सब्सटेंस। जब हम बात करते हैं कंपाउंड्स की, तो कंपाउंड्स भी क्या होते हैं, Pure सब्सटेंसेस। क्यों? क्योंकि वो बने होते हैं केवल एक ही टाइप के पार्टिकल से, और ये पार्टिकल्स क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं। अगर पानी एक Pure सब्सटेंस है तो क्यों है एक वो Pure सब्सटेंस? क्योंकि पानी बना होता है सिर्फ और सिर्फ वाटर मॉलिक्यूल्स से। अगर शुगर एक Pure सब्सटेंस है, भाई पानी भी एक कंपाउंड है और शुगर भी क्या है, एक कंपाउंड है, तो अगर शुगर एक Pure सब्सटेंस है तो वो क्यों है? क्योंकि वो बनी होती है, शुगर बनी होती है सिर्फ और सिर्फ शुगर के ही मॉलिक्यूल्स से। तो एलिमेंट्स में हम देखते हैं एटम्स को, कंपाउंड्स में हम देखते हैं मॉलिक्यूल्स को। लेकिन अब यहाँ पे क्या हो रहा है, अब यहाँ पे आप बोल सकते हो कि दो या दो से ज्यादा Pure सब्सटेंसेस आकर के मिक्स हो रहे हैं, कंबाइन हो रहे हैं। वो Pure सब्सटेंसेस कौन हो सकते हैं? एलिमेंट्स भी हो सकते हैं और कंपाउंड्स भी हो सकते हैं।
देखो ना यहाँ पे क्या लिखा गया है कि एक mixture है क्या, a mixture is a material which is made up of two और मोर, दो या दो से ज्यादा प्योर सब्सटेंसेस का बना होता है क्या एक mixture. ये सब्सटेंसेस कौन से हो सकते हैं, एलिमेंट्स भी हो सकते हैं और कंपाउंड्स भी हो सकते हैं। यानी कि अगर जैसे कि हमने एग्जाम्पल लिया है कि हमारे पास क्या है, पानी है, वो भी एक प्योर सब्सटेंस है, और शक्कर क्या है, वो भी एक प्योर सब्सटेंस है। या शक्कर पसंद ना हो तो नमक ले लो, नमक भी क्या है, एक प्योर सब्सटेंस है, क्योंकि वो क्या है, एक कंपाउंड है। वो सिर्फ और सिर्फ जो अपना नमक है सोडियम क्लोराइड, वो सोडियम क्लोराइड मॉलिक्यूल्स से ही बना होता है, तो अपना कॉमन सॉल्ट भी क्या है, एक प्योर सब्सटेंस है, एक कंपाउंड ही है। तो हमारे पास कुल मिलाकर के दो प्योर सब्सटेंसेस आए हैं, एक पानी और दूसरा नमक। तो अगर हमने इन दोनों ही प्योर सब्सटेंसेस को मिला दिया तो क्या बन जाएगा, बन जाएगा एक mixture, यानी कि पानी और नमक का mixture या पानी और शक्कर का, शुगर का mixture. आई बात समझ में? तो बेसिकली यहाँ पे आप बोल सकते हो, हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट mixture में कि डेफिनेटली प्योर सब्सटेंसेस आकर के कंबाइन तो हो रहे हैं, लेकिन इनका ये जो कॉम्बिनेशन है, ये जो मिक्सिंग है, वो कैसी है, सिर्फ और सिर्फ फिजिकली मिक्सिंग हो रही है, फिजिकल मिक्सिंग है, केमिकल मिक्सिंग नहीं हो रही है। अगर आपको याद हो तो प्रीवियस सेशन में हमने एक कंपाउंड पढ़ा था, एक एग्जाम्पल पढ़ा था आयरन फाइलिंग्स का और सल्फर पाउडर का, कि आपके पास दो कटोरी है, एक कटोरी में सल्फर पाउडर है और दूसरी कटोरी में आयरन फाइलिंग्स है। अगर आपने इन दोनों को ही बस ऐसी मिक्स कर दिया है, दोनों ही कटोरी के कंटेंट्स को, तो आपके पास क्या बन जाएगी, एक खिचड़ी बन जाएगी। हमने इमेज भी देखी थी अगर आपको याद हो तो, है ना। तो हमारे पास क्या बन जाएगी, एक खिचड़ी बन जाएगी, एक mixture आ जाएगा आयरन फाइलिंग्स का और सल्फर पाउडर का। इसमें से अगर हमें आयरन फाइलिंग्स को अलग करना हो तो हम क्या करते थे, एक मैग्नेट लेकर के आते थे, मैग्नेट को हम क्या करते थे, mixture के ऊपर ऐसे घुमाते थे, तो पूरी की पूरी जो आयरन फाइलिंग्स है ना, वो mixture मतलब कि जो मैग्नेट है उसके ऊपर आकर के चिपक जाती थी, mixture से बाहर निकल जाती थी आयरन फाइलिंग्स, मैग्नेट के ऊपर आकर के चिपक जाती थी, जिसके कारण क्या होता था, पीछे जो कटोरी होती थी ना, उसमें सिर्फ और सिर्फ सल्फर पाउडर पीछे छूट जाता था। तो कुछ इस तरीके से आप बोल सकते हो कि आयरन फाइलिंग्स और सल्फर पाउडर को हम अलग करते थे। तो ये जो उनको एक करना हुआ, उनकी जो खिचड़ी बनाना हुआ, ये क्या था, एक mixture बनाना हुआ। लेकिन अगर हमने इस mixture को हीट कर दिया तो फिर क्या बनता था, आयरन सल्फाइड कंपाउंड बनता था। मैंने आपको पहले भी बताया कि जब भी कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है केमिकल रिएक्शन होती है, लेकिन जब एक mixture का फॉर्मेशन होता है, जब एक mixture बनता है, तो डेफिनेटली दो या दो से ज़्यादा प्योर सब्सटेंसेस आपस में आकर के कंबाइन होते हैं, लेकिन इस कॉम्बिनेशन में कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होती है। बस जो कंपोनेंट्स है, बस वो आप बोल सकते हो कि ऐसे ऐसे ही फिजिकली मिक्स हो जाते हैं, कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होगी, कुछ नहीं होगा, बस फिजिकल मिक्सिंग होगी। तो जो आपने खिचड़ी बनाई थी आयरन फाइलिंग्स और सल्फर की, वो खिचड़ी ही क्या है, एक mixture का एग्जाम्पल है। और अगर आपने उस mixture को हीट कर दिया तो केमिकल रिएक्शन हो जाएगी, जिसके कारण तब वो जाकर के कंपाउंड बनेगा।
ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या लिखा गया है कि air is not a pure substance. हमारी जो एयर है वो एक प्योर सब्सटेंस नहीं है। पॉल्यूशन की यहाँ पे बात नहीं हो रही, यहाँ पे कुछ और बोला गया है। But it is a mixture of gases such as oxygen, nitrogen, inert gases, mainly argon, carbon dioxide, water vapours, etcetera. तो आप देख सकते हैं कि ये एक पाई चार्ट है जिसमें कि एयर का जो पूरा कॉम्पोजिशन है वो बताया गया है कि 78% नाइट्रोजन होती है, ऑक्सीजन 20.9% है, ऑलमोस्ट 21%। अदर गैसेस आप बोल सकते हो कि 0.17% से कम होती हैं, मतलब, अ, हाँ ज़्यादा होती हैं। आर्गन आप बोल सकते हो कि 0.90% से ज़्यादा होता है। कार्बन डाइऑक्साइड आप बोल सकते हो कि 0.03% होता है। तो कुल मिलाकर के आपने देखा कि जो हमारी सराउंडिंग एयर है उसमें सिर्फ एक गैस नहीं है, सिर्फ ऑक्सीजन, बहुत सारी गैसेज होती हैं। कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, आर्गन है, और भी कई सारी गैसेज होती हैं, वाटर वेपर्स भी होते हैं। तो एयर भी क्या होगा, एक mixture. याद होगा अगर आपको प्रीवियस सेशन में हम दो गैसेस लेते थे, कौन कौन सी, हाइड्रोजन हम लेते थे हाइड्रोजन को और लेते थे ऑक्सीजन गैस को। तो इन दोनों ही गैसेस के बीच में जब हम बाकायदा केमिकल रिएक्शन करवाते थे तो क्या बनता था, एक नया कंपाउंड, पानी। ये एक गैस है, ये एक गैस है, लेकिन इनके बीच में जब केमिकल रिएक्शन हुई तो क्या बन गया, एक कंपाउंड बन गया। कंपाउंड कौन सा, पानी। और इस कंपाउंड की जो प्रॉपर्टीज हैं वो इन दोनों की प्रॉपर्टीज से कैसी होती हैं, अलग होती हैं। तो केमिकल रिएक्शन हुई इसीलिए कंपाउंड बना। लेकिन आप देख सकते हो कि हमारी एयर में इतनी सारी गैसेज होती हैं, लेकिन ये गैसेज आपस में जो है ना कोई कंपाउंड नहीं बनाती है। क्यों? क्योंकि ये आपस में जो गैसेज है ना ये बस फिजिकली मिक्स होती हैं। मतलब नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब आप बोल सकते हो कि फॉर्मेलिटी में आकर के मिक्स हो जाती है कि हाँ चलो ठीक है हम सब साथ में रह लेंगे, लेकिन एक दूसरे के साथ में रिएक्ट नहीं करती हैं। रिएक्शन नहीं होगी तो कोई नया सब्सटेंस भी नहीं बनेगा, कोई कंपाउंड भी नहीं बनेगा। आई बात समझ में? वरना तो आज हमारी सराउंडिंग एयर में बहुत सारे कंपाउंड्स होते हैं। अदर एग्जाम्पल्स क्या हो सकते हैं mixture के? Sugar solution, sea water, petrol, kerosene oil, coal, soil, paint, glass, wood, dyes, soft drinks, बहुत सारी आती हैं soft drinks, Coke, Pepsi, Limca etcetera, lemonade, vinegar, kneaded flour, blood, हमारा खुद का ब्लड क्या है, एक mixture है, ठीक है, butter, cheese, face cream, shaving cream, smoke, fog, mist etcetera. तो कुल मिलाकर के हमारे आसपास बहुत तरह के mixtures होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली अभी तक हमने की पॉइंट्स क्या पढ़ लिए हैं अपने इस आज के सेशन में, mixture में, कि mixture में हम बोलते हैं कि दो, पहली बात तो mixture क्या है, एक इम्प्योर सब्सटेंस है। एलिमेंट्स और कंपाउंड्स के लिए हम बोलते हैं कि दोनों प्योर सब्सटेंसेस होते हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं mixtures की, तो mixtures के साथ में हम matter का जो आप बोल सकते हो कि जो सेकेंड कैटेगरी है ना इम्प्योर सब्सटेंसेस की, वो शुरू कर चुके हैं। तो हमारे mixtures क्या होते हैं, इम्प्योर सब्सटेंसेस होते हैं। प्योर सब्सटेंसेस के लिए हम बोलते हैं कि वो केवल एक ही टाइप के पार्टिकल्स से बने होते हैं, इसीलिए वो सब्सटेंस प्योर कहलाते हैं। लेकिन इम्प्योर सब्सटेंसेस में हम बोलते हैं कि एक से ज़्यादा टाइप के पार्टिकल्स आपको मिलने वाले हैं यहाँ पे।
ठीक है, इसलिए mixtures क्या होते हैं, इम्प्योर सब्सटेंसेस होते हैं। प्योर सब्सटेंसेस ही आकर के इनको बनाते हैं, दो या दो से ज़्यादा प्योर सब्सटेंसेस आपस में आकर के you know, a, mix होते हैं, लेकिन केवल फिजिकल मिक्सिंग होती है, केमिकल मिक्सिंग नहीं होती है। और प्लस यहाँ पे एक और बहुत ही अच्छा पॉइंट बोला गया है कि किसी भी प्रपोर्शन में आकर के मिक्स होते हैं। अगर आप सपोज क्या बना रहे हो, एक आप पानी में लेमन जूस डाल रहे हो, है ना, तो पानी एक अलग कंपाउंड है, जो लेमन जूस है वो एक अलग कंपाउंड है। तो अगर, अ, बेसिकली हम लेमोनेड बना रहे हैं, ठीक है, तो लेमोनेड बनाने के लिए हम शक्कर या सॉल्ट का यूज़ नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ पानी में क्या कर रहे हैं, नींबू का रस डाल रहे हैं। तो अगर आप एक ग्लास पानी में एक चम्मच नींबू का रस डालोगे तो भी वो लेमोनेड बनेगा। अगर आप एक ग्लास पानी में चार बड़े चम्मच, अ, लेमन जूस डालते हो तो भी वो, तो भी वो क्या बनेगा, एक लेमोनेड ही बनेगा, है कि नहीं। तो कुल मिलाकर के mixture को बनाने के लिए सबसे बढ़िया पॉइंट क्या होता है कि सब्सटेंसेस आकर के कंबाइन तो होते हैं, लेकिन उनको किसी डेफिनेट प्रपोर्शन में आकर के कंबाइन होने की ज़रूरत नहीं है। कंपाउंड्स में हम पढ़ते हैं कि एलिमेंट्स आकर के अपने मासेस के डेफिनेट प्रपोर्शन में एक फिक्स्ड रेशियो में कंबाइन होते हैं, लेकिन mixtures में थैंकफुली ऐसा कुछ नहीं होता है कि सब्सटेंसेस जैसे भी हैं, जो भी हैं, जिस भी क्वांटिटी में हैं, आकर के मिक्स हो सकते हैं फिजिकली, केमिकली तो वैसे भी नहीं होना है। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि कोई भी फिक्स प्रपोर्शन का जो रूल है वो यहाँ पे फॉलो नहीं किया जाता है। सो I hope mixture के बारे में जितनी भी बातें अभी तक हमने करी हैं सबको समझ में आई होंगी। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे हमसे क्या बोला जा रहा है कि depending upon the nature of components that are mixed to form mixtures, mixtures have been classified into the following two types. यानी कि देखो हुआ क्या कि हमारे पास ना बहुत सारे mixtures होते हैं, तो इन सभी mixtures को हम ब्रॉडली कैटेगराइज कर देते हैं दो कैटेगरीज में। पहली कैटेगरी होती है homogeneous mixtures की और दूसरी कैटेगरी होती है heterogeneous mixtures की। तो यहाँ पे आपको एक इमेज दिखाई दे रही होगी, तो क्या आप इस इमेज को देख करके बता सकते हो कि homogeneous mixtures क्या होते हैं और heterogeneous mixtures क्या होते हैं? चलो सबसे पहले हम बात करते हैं ये वाले mixture की, ठीक है। इस mixture को बनाने के लिए ना दो प्योर सब्सटेंसेस कंबाइन हुए हैं। कौन-कौन से, मैं लिख देती हूँ, pure substance A and pure substance B, ठीक है। इस mixture को बनाने के लिए दो प्योर सब्सटेंसेस कंबाइन हुए हैं, substance A and substance B. Pure substance A के जो पार्टिकल्स हैं ना वो हैं रेड कलर के, और प्योर सब्सटेंस बी के जो पार्टिकल्स हैं वो हैं ब्लू कलर के। तो इसीलिए ये जो आपको mixture दिखाई दे रहा है इसमें आपको दो अलग-अलग कलर के पार्टिकल्स नजर आ रहे हैं। आपको इस mixture में रेड कलर के पार्टिकल्स भी नजर आ रहे हैं और यहाँ पे आपको ब्लू कलर के भी पार्टिकल्स नजर आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये क्या है, एक mixture है और इस mixture को बनाने के लिए दो अलग-अलग प्योर सब्सटेंसेस कंबाइन हुए हैं।
एक सब्सटेंस के पार्टिकल्स का कलर क्या है, रेड, और दूसरे सब्सटेंस के पार्टिकल्स का कलर कैसा है, ब्लू। ठीक है, अब mixture बनाना है तो हम क्या करेंगे, दोनों ही प्योर सब्सटेंसेस को, उनके पार्टिकल्स को आपस में मिक्स कर देंगे। लेकिन ये मिक्सिंग कैसे होगी, केमिकली मिक्सिंग नहीं होगी, यहाँ पे मिक्सिंग होने वाली है फिजिकली, यानी कि डेफिनेटली दो प्योर सब्सटेंसेस आपस में कंबाइन होंगे, लेकिन फिजिकली कंबाइन होंगे। उनके जो पार्टिकल्स हैं वो फिजिकली कंबाइन होंगे, पार्टिकल्स के बीच में ना कोई केमिकल बॉन्ड्स वगैरह नहीं बनेंगे, कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होने वाली है। ठीक है ना। तो देखो एक mixture आपको दिखाई दे रहा है, इसमें आपको रेड कलर के पार्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं, ब्लू कलर के पार्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इस mixture में ना मुझे एक यूनिफॉर्मिटी नजर आ रही है, एक इवननेस नजर आ रही है कि माना कि दो अलग-अलग टाइप के पार्टिकल्स क्या हो रहे हैं, कंबाइन हो रहे हैं फिजिकली, लेकिन इनकी जो मिक्सिंग है ना, इनका जो कॉम्बिनेशन है ना, वो आप बोल सकते हो कि बहुत ही इवन है, यूनिफॉर्म है। अगर आप इस mixture की बात करोगे तो इस mixture को बनाने के लिए भी आप बोल सकते हो कि, अ, दो अलग-अलग टाइप के क्या हुए हैं, प्योर सब्सटेंसेस आए हैं। एक, यहाँ पे हम लिख, लिख ही लेते हैं कि प्योर सब्सटेंस सी और प्योर सब्सटेंस डी। इस mixture को बनाने के लिए हमारे पास दो अलग-अलग प्योर सब्सटेंसेस आए हैं, सी और डी। सी जो, अ, आप बोल सकते हो कि you know substance है, उसके पार्टिकल्स का कलर कैसा है, ब्लू, और जो प्योर सब्सटेंस डी है इसके पार्टिकल्स का कलर कैसा है, रेड। ठीक है, आया समझ में? तो इस mixture को बनाने के लिए अगेन हम बोल रहे हैं कि दो अलग-अलग टाइप के प्योर सब्सटेंसेस सी और डी कंबाइन हुए हैं। एक सब्सटेंस के पार्टिकल्स का कलर कैसा है, ब्लू, और दूसरे सब्सटेंस के पार्टिकल्स का कलर कैसा है, रेड। तो इसीलिए आपको यहाँ पे mixture में, अ, दो अलग-अलग कलर के पार्टिकल्स नजर आ रहे होंगे। लेकिन यहाँ पे जो पार्टिकल्स की जो मिक्सिंग हुई है ना, इन, इस मिक्सिंग में ना मुझे कोई भी इवननेस नजर नहीं आ रही है। कैसे? अगर मैं इस mixture में ना ये वाला रीजन केवल कंसिडर करूं, कौन सा वाला, ये वाला, ये जो मैंने अलग से हाईलाइट किया है ना, और कर देती हूँ। इस पूरे mixture में अगर मैं ये वाला रीजन क्या करूं, कंसिडर करूं, तो इस रीजन में मुझे सिर्फ और सिर्फ ब्लू कलर के पार्टिकल्स ही मिलने वाले हैं। और अगर मैं इस वाले रीजन को कंसिडर करूं तो इसमें मुझे सिर्फ और सिर्फ रेड कलर के पार्टिकल्स मिलने वाले हैं। ऐसा क्यों भाई? अगर mixture को बनाना है तो प्योर सब्सटेंसेस उनके पार्टिकल्स क्या हो रहे हैं, मिक्स हो रहे हैं, लेकिन मिक्सिंग में आपको एक इवननेस दिखाई देनी चाहिए ना। ऐसा थोड़ी होगा कि यहाँ पे जो है ना एक बाउंड्री बन जाएगी और बाउंड्री के इस तरफ क्या होगा, एक सब्सटेंस के पार्टिकल्स और बाउंड्री के उस तरफ आपको क्या मिलेंगे, दूसरे सब्सटेंस के पार्टिकल्स। तो यहाँ पे क्योंकि आपको पार्टिकल्स के बीच में, डिफरेंट टाइप के पार्टिकल्स के बीच में कोई भी इवननेस, कोई भी यूनिफॉर्मिटी नजर नहीं आती है। इनफैक्ट यहाँ पे आपको एक सेपरेशन बाउंड्री नजर आती है सेप-, कि सेपरेशन के इस तरफ क्या होंगे, आप बोल सकते हो कि, अ, प्योर सब्सटेंस सी के पार्टिकल्स होंगे और बाउंड्री के उस तरफ प्योर सब्सटेंस डी के पार्टिकल्स होंगे। यानी कि डेफिनेटली प्योर सब्सटेंसेस मिक्स तो हुए हैं, लेकिन इनकी मिक्सिंग कुछ ऐसे हुई है कि एक सेपरेशन बाउंड्री दिखाई दे रही है इनके बीच में, कि इस बाउंड्री के इस तरफ एक सब्सटेंस और बाउंड्री के दूसरे साइड में दूसरा सब्सटेंस। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि मिक्सिंग जरूर हुई है, लेकिन इस मिक्सिंग में कोई भी यूनिफॉर्मिटी, कोई इवननेस नहीं है। इसका मतलब क्या कि ये क्या बन चुका है, एक heterogeneous mixture बन चुका है। शायद अब आपको ये समझ में आया होगा कि मैं इस mixture को क्यों एक homogeneous mixture बोल रही थी, मैं क्यों इस mixture में बोल रही थी कि देखो पार्टिकल्स की जो मिक्सिंग हुई है वो कैसी हुई है, यूनिफॉर्मली मिक्सिंग हुई है, यूनिफॉर्म मिक्सिंग हुई है कि पार्टिकल्स अलग-अलग टाइप के पार्टिकल्स आए हैं और वो आपस में मिक्स हो गए, लेकिन कुछ ऐसे मिक्स हुए हैं कि इनके बीच में आपको कोई भी सेपरेशन बाउंड्री दिखाई नहीं दे रही है कि बाउंड्री के इस तरफ हम होंगे, बाउंड्री की दूसरी तरफ कोई और होगा ना। आप कोई सा भी रीजन देख लो, आप ये वाला रीजन देख लो, आप ये वाला रीजन देख लो, ये वाला देख लो, ये वाला देख लो, बीच वाला देख लो, कोई भी रीजन आप देख लोगे इस mixture में, इस mixture में आपको हर एक रीजन में दोनों ही टाइप के पार्टिकल्स नजर आएँगे। ऐसा नहीं होगा ऐसा कि इस वाले रीजन में सिर्फ एक सब्सटेंस के पार्टिकल्स, इस वाले रीजन में सिर्फ दूसरे सब्सटेंस के पार्टिकल्स। यहां देखो क्या हो रहा है, आप कोई भी रीजन ले लो, ये वाला, ये वाला, ये वाला, बीच वाला, हर रीजन में आपको दोनों ही सब्सटेंस के पार्टिकल्स नजर आएँगे। इसका मतलब क्या कि mixture तो बना है, अलग-अलग प्योर सब्सटेंसेस आकर के कंबाइन हुए हैं, फिजिकली कंबाइन हुए हैं, कोई केमिकल रिएक्शन नहीं हुई है, लेकिन ये कॉम्बिनेशन कैसा है, ये मिक्सिंग कैसी है, यूनिफॉर्म मिक्सिंग है कि कोई सेपरेशन बाउंड्री आपको जो है ना नजर नहीं आएगी। और यहाँ पे आपको बाकायदा सेपरेशन बाउंड्री, अ, मतलब mixture के जो कंपोनेंट्स होते हैं उनके बीच में बाकायदा आपको एक सेपरेशन बाउंड्री नजर आती है कि बाउंड्री के इस तरफ एक कंपोनेंट और बाउंड्री का जो दूसरा, अ, you know, दूसरा साइड होगा वहां पे दूसरा कंपोनेंट। आई बात समझ में? तो homogeneous mixtures और heterogeneous mixtures कुछ ऐसे ही होते हैं। चलो इनको हम थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं homogeneous mixtures की कि a mixture is said to be homogeneous if all the components of the mixture are uniformly mixed and there are no boundaries of separation between them. एक mixture को आप homogeneous mixture कब बोलोगे? जब उसको बनाने वाले जो components होंगे वो यूनिफॉर्मली मिक्स्ड होंगे और उनके बीच में आपको कोई भी बाउंड्रीज सेपरेशन की दिखाई नहीं देंगी कि बाउंड्री के इस तरफ एक कंपोनेंट और उस तरफ दूसरा कंपोनेंट, ऐसा नहीं होता है। A homogeneous mixture has a uniform composition throughout. आप mixture को, अगर आपके पास एक homogeneous mixture आया है तो आप थ्रू आउट द mixture जो है ना आपको जो कॉम्पोजिशन है वो कैसा मिलेगा, यूनिफॉर्म ही मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि बस यहाँ पे सिर्फ इस वाले रीजन में क्या हुआ है, कॉम्पोजिशन, अ, यूनिफॉर्म है और इस वाले रीजन में कॉम्पोजिशन क्या हो गया है, डिस्टर्ब हो गया है। कि यहाँ पे आपको ऐसी सेपरेशन बाउंड्री नजर आ रही है कि यहाँ पे सिर्फ ब्लू कलर के पार्टिकल्स और यहाँ पे सिर्फ रेड कलर के पार्टिकल्स। नहीं, थ्रू आउट द mixture आप बोल सकते हो कि जो कॉम्पोजिशन है वो कैसा होता है, यूनिफॉर्म होता है। Is that clear? चलिए, the components of a homogeneous mixture are not visible to the naked eyes और इवन अंडर अ माइक्रोस्कोप। अब आप बोल सकते हो कि homogeneous mixture के जो कंपोनेंट्स होते हैं, पहली बात तो ये कि उनके बीच की जो मिक्सिंग है वो इतनी बेहतरीन तरीके की होती है कि उनके बीच में आपको कोई भी सेपरेशन बाउंड्री दिखाई नहीं देगी। सेपरेशन बाउंड्री ना दिखने का मतलब ये भी है कि उस mixture के जो कंपोनेंट्स है ना वो आपको नेकेड आइज से दिखाई नहीं देंगे। इनफैक्ट उनको माइक्रोस्कोप के नीचे रखना भी क्या होगा, मतलब माइक्रोस्कोप के नीचे रख करके देखना भी क्या होगा, काफी डिफिकल्ट होगा। क्यों? क्योंकि जो कंपोनेंट्स आकर के कंबाइन हुए हैं वो इतने बेहतरीन तरीके से कंबाइन हुए हैं, इतने बेहतरीन तरीके से मिक्स हुए हैं कि आपको उनके बीच में you know आपको इंडिविजुअल कंपोनेंट्स दिखाई नहीं देंगे, नेकेड आई से दिखाई नहीं देंगे और ना ही माइक्रोस्कोप के नीचे रख करके दिखाई देंगे। आई बात समझ में? चलिए, there are no visible boundaries of separation between the components of a homogeneous mixture. A homogeneous mixture consists of only one phase. आपको केवल एक ही फेज दिखाई देगा। The single phase of this mixture may be liquid, gas और सॉलिड। देखो, इस सेंटेंस का मतलब क्या है कि homogeneous mixture में आपको केवल एक ही फेज दिखाई देगा। एक काम करते हैं, इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है। बस अभी के लिए इतना समझ लो कि homogeneous mixture का जो फेज है, जो स्टेट है, वो सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है। आई बात समझ में? जो एक homogeneous mixture है ना, वो आपको सॉलिड स्टेट, लिक्विड स्टेट और गैसियस स्टेट, इन तीनों ही स्टेट्स में मिलता है। इतना समझ में आया? चलो अब हम देखते हैं first example. A solution of sugar in water is a homogeneous mixture in the liquid phase. अब आपके पास क्या है, एक ग्लास में आप पानी ले लो और उस पानी में आप क्या करो, एक चम्मच शक्कर डाल दो। तो हम सबको पता है कि जो शुगर है वो भी क्या है, एक प्योर सब्सटेंस है, है कि नहीं है? शुगर क्या है भाई, एक प्योर सब्सटेंस है। जो पानी है, पानी भी क्या है, एक प्योर सब्सटेंस है। तो यहाँ पे हम कर क्या रहे हैं, दो प्योर सब्सटेंसेस को लेकर के उनका एक mixture बनवा रहे हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बताया है कि mixture जब भी बनता है, कंपोनेंट्स कंबाइन होते हैं, अलग-अलग कंपोनेंट्स आकर के कंबाइन होते हैं, लेकिन इन कंपोनेंट्स की जो मिक्सिंग है वो फिजिकल मिक्सिंग होती है, कोई केमिकल मिक्सिंग नहीं होती है, कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होती है। मैंने आपको कंपाउंड्स वाले सेक्शन में, अ, कंपाउंड्स वाले सेशन में मैंने आपको बताया था कि जब भी कंपाउंड्स का फॉर्मेशन होता है तो आप बोल सकते हो कि एलिमेंट्स के एटम्स के बीच में बॉन्ड्स बनते हैं, केमिकल रिएक्शन होती है, और जब भी केमिकल रिएक्शन होती है तो हमेशा एक नया सब्सटेंस बनता है। तो इसीलिए कंपाउंड की जो प्रॉपर्टी होती है वो उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी से क्या होती है, अलग अलग होती है। क्यों? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स के बीच में, उनके एटम्स के बीच में केमिकल रिएक्शन होती है और इस केमिकल रिएक्शन से एक नया ही सब्सटेंस बन के रेडी हो जाता है। तो नया सब्सटेंस तो उसकी प्रॉपर्टीज भी क्या होंगी, नहीं होंगी। लेकिन जब हम बात करते हैं एक mixture की, तो mixture में कोई कोई केमिकल रिएक्शन नहीं हो रही है, बस कंपोनेंट्स क्या कर रहे हैं, फिजिकली मिक्स हो रहे हैं, कंबाइन हो रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, जब कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होगी तो कोई नया सब्सटेंस भी नहीं बनेगा। कि अगर आप एक ग्लास पानी में एक चम्मच शक्कर घोल रहे हो तो उससे विनेगर नहीं बन जाएगा, उससे कोई एसिड नहीं बन जाएगा। ये चीज़ तो आप सभी को पता है कि अगर हम पानी में शक्कर घोलेंगे तो शुगर सोल्यूशन ही बनेगा, अगर हम पानी में नमक घोलेंगे तो सॉल्ट सोल्यूशन ही बनेगा। आई बात समझ में? तो यहाँ पे ये जो हम पानी में शक्कर घोल रहे हैं या पानी में नमक घोल रहे हैं, ये हम कर क्या रहे हैं, ये बेसिकली हम बना रहे हैं mixtures. पानी एक प्योर सब्सटेंस है, आप बोल सकते हो कि नमक भी क्या है, एक प्योर सब्सटेंस है। तो दोनों ही प्योर सब्सटेंसेस को हमने क्या करा है, फिजिकली कंबाइन किया है, जिसके कारण क्या बना है, नमकीन पानी ही बना है। पानी भी एक प्योर सब्सटेंस है, शक्कर भी एक प्योर सब्सटेंस है, तो जब हम दोनों को कंबाइन करेंगे तो शक्कर वाला पानी ही बनेगा, कोई नया तीसरा कंपाउंड बन के रेडी नहीं हो जाएगा, विनेगर या एसिड के कुछ बेस नहीं बन जाएगा। आई बात समझ में? चलो, तो यहाँ पे हुआ क्या, जो हम शक्कर ले रहे हैं ये शक्कर है क्या, प्योर सब्सटेंस तो है, लेकिन कौन से स्टेट में है, सॉलिड स्टेट में है। ये जो हम पानी ले रहे हैं ये कौन से स्टेट में है, ये है लिक्विड स्टेट में। तो mixture को बनाने के लिए जो आप दो कंपोनेंट्स ले रहे हो, दो प्योर सब्सटेंसेस ले रहे हो, दोनों ही प्योर सब्सटेंसेस का जो स्टेट है वो कैसा है, अलग अलग है। एक है सॉलिड स्टेट और दूसरा है कौन सा, लिक्विड स्टेट। लेकिन जब आप इन दोनों ही कंपोनेंट्स को मिक्स मिक्स करोगे, जब आप इन दोनों ही प्योर सब्सटेंसेस को आपस में फिजिकली कंबाइन करवाओगे, तो जो mixture बनेगा ना उसमें आपको केवल एक ही स्टेट, एक ही फेज दिखाई देगा। जब आप पानी में शक्कर घोलोगे या पानी में आप शक्कर ऐड करोगे तो शक्कर क्या होगी, पानी में जाकर के घोल जाएगी, और कुछ ऐसे घोलेगी कि आपको शक्कर के जो पार्टिकल्स हैं, जो शक्कर के जो कण हैं, शुगर ग्रेन्स जो हैं, वो आपको दिखाई देंगे ही नहीं। इसीलिए यहाँ पे homogeneous mixtures के बारे में बोला गया था कि the components of a homogeneous mixture are not visible to the naked eye और इवन अंडर अ माइक्रोस्कोप। अगर आप एक ग्लास पानी में एक चम्मच शक्कर घोल दोगे तो क्या घोलने के बाद, यानी कि शुगर सोल्यूशन बनने के बाद, क्या उसमें आपको पानी के मॉलिक्यूल्स या शुगर के मॉलिक्यूल्स नजर आएंगे? ऑब्वियसली बात है नहीं। अगर इस शुगर सोल्यूशन को आप माइक्रोस्कोप के नीचे भी रख करके देखोगे ना, तो भी आपको वाटर मॉलिक्यूल्स और शुगर मॉलिक्यूल्स दिखाई देना बहुत ही मुश्किल होगा।
आई बात समझ में? तो यहाँ पे हुआ क्या कि जब हमने पानी में शक्कर डाली, पानी में शक्कर ऐड किया, तो शक्कर बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्या मतलब बेहतरीन तरीके से जाकर के पानी में क्या हो चुकी है, डिसॉल्व हो चुकी है, है ना। तो अब जो आपके पास शुगर सोल्यूशन आएगा, उस शुगर सोल्यूशन का स्टेट क्या होगा, लिक्विड। ये जो शुगर सोल्यूशन हमने बनाया है ये है क्या, ये एक mixture है, लेकिन इस mixture को बनाने के लिए दो अलग-अलग प्योर सब्सटेंसेस आए थे, नमक सॉरी पानी और शक्कर, और दोनों ही सब्सटेंसेस के जो स्टेट थे वो अलग-अलग थे, लेकिन जो रिजल्टेंट mixture बना है उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही स्टेट दिखाई देगा, कौन सा, लिक्विड। आई बात समझ में? तो अब आपको ये वाला सेंटेंस समझ में आया, यहाँ पे जो लिखा हुआ था कि a homogeneous mixture consists of only one phase, केवल एक ही फेज जो है ना आपको एक homogeneous mixture में नजर आएगा। भले ही homogeneous mixture को बनाने वाले जो प्योर सब्सटेंसेस हैं वो अलग-अलग स्टेट में हो, लेकिन उन सभी कंपोनेंट्स से, उन सभी प्योर सब्सटेंसेस से जब एक homogeneous mixture बनेगा, जब एक रिजल्टेंट mixture बनेगा, तो उस रिजल्टेंट mixture का जो स्टेट होगा ना, जो फेज होगा, वो क्या होगा, केवल एक ही टाइप का होगा, या तो वो सॉलिड होगा या लिक्विड होगा या फिर वो गैस होगा। तो एक एग्जाम्पल से आपको समझ में आया कि जब हमने शुगर सोल्यूशन बनाया था या सॉल्ट सोल्यूशन भी आप बना सकते हो, तो आपने दो अलग-अलग तरह के प्योर सब्सटेंसेस लिए थे, एक था सॉलिड स्टेट में और दूसरा था लिक्विड स्टेट में, लेकिन जब उन दोनों ही अलग-अलग प्योर सब्सटेंसेस से एक रिजल्टेंट mixture बना तो उस mixture में आपको केवल एक ही फेज दिखाई दिया। ठीक है, तो मुझे लगता है अब ये वाली जो लाइन होगी ये सबको समझ में आई होगी। अब क्या है, it has a uniform composition. अच्छा, शुगर सोल्यूशन के बारे में यहाँ पे हमको बताया जा रहा है कि it has a uniform composition throughout because all parts of solution have the same sugar water composition and are equally sweet. अब जैसे कि हमने पढ़ा है कि हमारे homogeneous mixture में क्या होता है कि उनका जो कॉम्पोजिशन है वो कैसा होता है, काफ़ी यूनिफॉर्म होता है। तो जब हम शुगर सोल्यूशन बनाते हैं, पानी में शक्कर को डिसॉल्व करते हैं, तो सपोज हमारे पास ये क्या है, एक शुगर सोल्यूशन ही है। इस शुगर सोल्यूशन के ना हम सपोज तीन हिस्से कर देते हैं, तीन पार्ट्स कर देते हैं, और तीनों ही पार्ट से आप क्या करो, एक एक चम्मच जो शुगर सोल्यूशन है वो टेस्ट करो। तीनों ही रीजन्स, तीनों ही पार्ट्स में, अ, शुगर सोल्यूशन का जो स्वीट टेस्ट होगा ना वो कैसा होगा, एक बराबर होगा। ऐसा क्यों? मैंने आपको यहाँ पे इस इमेज से क्या समझाया था, कहाँ गई इमेज, ये वाली, कि mixture को बनाने के लिए दो अलग-अलग कंपोनेंट्स आए हैं, लेकिन ये दोनों ही कंपोनेंट्स की जो मिक्सिंग हुई है वो इतनी यूनिफॉर्म हुई है कि आप कोई भी रीजन देख लो, ये वाला देख लो, ये वाला देख लो, किसी भी रीजन में आपको दोनों ही कंपोनेंट्स कैसे मिलेंगे, मतलब किसी भी रीजन में आप बोल सकते हो कि जो कंपोनेंट्स है वो दोनों ही कंपोनेंट्स आपको मिलेंगे। ऐसा नहीं होगा कि बस इस वाले रीजन में केवल ए वाला कंपोनेंट और दूसरे रीजन में केवल दूसरा वाला कंपोनेंट। देखो यहाँ पे आप कोई भी रीजन उठा करके देख लो, हर एक रीजन में आपको दोनों ही कंपोनेंट्स दिखाई देंगे। तो ऐसी मिक्सिंग को ही तो हम क्या बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, ऐसे कॉम्पोजिशन को ही हम क्या बोल रहे हैं, यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन बोल रहे हैं। तो यहाँ पे हुआ क्या कि जब हम शुगर सोल्यूशन में तीन हिस्से करेंगे और तीनों ही हिस्सों में हम, तीनों ही हिस्सों से हम क्या करेंगे, एक एक चम्मच शक्कर का पानी पीने की कोशिश करेंगे, तो तीनों ही रीजन्स का जो शक्कर का पानी होगा, जो शुगर सोल्यूशन होगा, वो कैसा होगा, इक्वली स्वीट होगा। ऐसा नहीं होगा कि नीचे वाला जो सेक्शन है, जब इससे हमने एक चम्मच शुगर सोल्यूशन पिया तो वो ज़्यादा मीठा लगा। ज़्यादा मीठा लगने का मतलब क्या है कि जो शक्कर है ना, वो शक्कर यहाँ पे ज़्यादा है। ऊपर वाले रीजन से हमने एक चम्मच पानी पिया तो वहां पे हमको ज़्यादा स्वीट टेस्ट समझ में नहीं आया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे शक्कर कैसी है, कम है। ऐसा नहीं होगा। शुगर और पानी के जो पार्टिकल्स होंगे ना, वो इवनली मिक्स हो जाएंगे। आपको थ्रू आउट द mixture जो कॉम्पोजिशन है वो कैसा मिलेगा, यूनिफॉर्म मिलेगा। कि पानी और शक्कर के जो पार्टिकल्स है ना, वो आपस में बहुत अच्छी तरीके से यूनिफॉर्मली क्या होंगे, मिक्स होंगे। तो आप शक्कर के पानी में कोई सा भी सेक्शन ले लो, किसी भी सेक्शन से आप क्या करो, पानी पीने की कोशिश करो, शुगर सोल्यूशन पीने की कोशिश करो, टेस्ट कैसा होगा, इक्वली स्वीट होगा। Further, there is no visible boundary of separation between the sugar and the water molecules in the sugar solution. अब जो आप, जो भी आप शुगर सोल्यूशन बनाओगे उसमें आपको कोई भी बाउंड्री नजर नहीं आएगी कि देखो बाउंड्री के नीचे शक्कर है और बाउंड्री के ऊपर क्या है, पानी है। ऐसा नहीं होगा। सेपरेशन बाउंड्री यहाँ पे शुगर और वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच में दिखाई देती ही नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि a mixture of two or more miscible liquids is also a homogeneous mixture in the liquid phase. और देखो यहाँ पे मिसिबल लिक्विड्स का मतलब क्या होता है, दो ऐसे लिक्विड्स जो कि आपस में मिक्स हो जाते हैं, ठीक है। तो दो या दो से ज़्यादा जो मिसिबल लिक्विड्स का mixture होता है वो भी क्या है, एक homogeneous mixture ही होता है इन द लिक्विड फेज। जैसे कि for example a solution of alcohol and water is a homogeneous mixture. Alcohol क्या है, एक लिक्विड है, पानी क्या है, एक लिक्विड है। दोनों ही लिक्विड्स कैसे होते हैं, मिसिबल होते हैं, यानी कि आपस में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाते हैं। तो इनका जब हम mixture बनाएंगे तो वो mixture कैसा होगा, होमोजेनियस होगा, यानी कि अल्कोहल के जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ में बहुत ही बढ़िया तरीके से क्या होते हैं, मिक्स हो जाते हैं, जिसके कारण उनके मिक्सिंग से जो mixture बनता है उस mixture का जो कॉम्पोजिशन है वो कैसा रहता है, बहुत ही ज़्यादा यूनिफॉर्म होता है।
यानी कि पानी और अल्कोहल के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो आपस में बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्या हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं, यूनिफॉर्मली मिक्स होते हैं कि उनके बीच में आपको कोई सेपरेशन बाउंड्री नजर नहीं आएगी कि बाउंड्री के उधर पे अल्कोहल के मॉलिक्यूल्स हैं और बाउंड्री के नीचे पानी के मॉलिक्यूल्स हैं, या एक रीजन में आपको सिर्फ और सिर्फ, अ, पानी के मॉलिक्यूल्स नजर आ रहे हैं और बाकी रीजन में आपको सिर्फ और सिर्फ अल्कोहल के मॉलिक्यूल्स नजर आ रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। मतलब मिक्सिंग आप ये समझ सकते हो कि जब भी homogeneous mixtures बनते हैं ना तो उनके कंपोनेंट्स जो है ना एकदम तरीके से आकर के मिक्स होते हैं, मतलब वो एहसान नहीं करते, फॉर्मेलिटी नहीं करते कि mixture बनाना है तो बस आकर के जो है ना कंबाइन हो गए हैं और कॉम्बिनेशन या मिक्सिंग भी ऐसी हुई है कि बाउंड्री नजर आ रही है कि बाउंड्री के इधर पे हम हैं, बाउंड्री के उधर पे हम बोल रहे हैं कि कोई दूसरा सब्सटेंस है, ऐसा नहीं होता है। जब भी homogeneous mixture बनते हैं तो इस mixture को बनाने वाले जो भी कंपोनेंट्स होते हैं वो आपस में फॉर्मेलिटी में नहीं बल्कि एकदम प्रॉपरली मिक्स होते हैं कि उनके बीच में सेपरेशन बाउंड्री नजर ना आए। Petrol, kerosene oil, diesel are homogeneous mixtures of a number of liquid hydrocarbons, ठीक है। तो पेट्रोल हो गया, केरोसिन ऑयल हो गया, डीजल हो गया, ये सब के सब क्या होते हैं, homogeneous mixtures होते हैं जिसमें कि नंबर ऑफ लिक्विड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपके सामने बहुत सारे एग्जाम्पल्स आ चुके हैं किसके, homogeneous mixtures के। <coughs> Sugar solution, salt solution, petrol, diesel, kerosene oil, ठीक है, अल्कोहल, वाटर, ये सब क्या है, ये सभी के सभी homogeneous mixtures हैं। अब हम आ जाते हैं किसके ऊपर, अ, अच्छा एक और थोड़े से एग्जाम्पल और देख लो। Air is a homogeneous mixture of number of gases such as oxygen, nitrogen, carbon dioxide, inert gases mainly argon, water vapours etcetera. <coughs> तो बेसिकली यहाँ पे हमसे बोला जा रहा है क्या, एयर के बारे में। भाई हम homogeneous mixtures पढ़ रहे हैं ना, तो हमने homogeneous mixtures के कई सारे एग्जाम्पल्स पढ़ लिए हैं, अब कुछ और एग्जाम्पल्स पढ़ लो। तो हम सबको पता है, हमने सेशन के स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि एयर क्या है, एक, अ, you know gases का एक mixture होता है। mixture तो है लेकिन कैसा है, homogeneous mixture है। तो air is a homogeneous mixture of number of gases जैसे कि oxygen, nitrogen, carbon dioxide, inert gases भी होती हैं, आर्गन वगैरह, और इसके अलावा वाटर वेपर्स एक्सेट्रा। तो एयर में आप बोल सकते हो कि कई सारी क्या होती हैं, गैसेस होती हैं, और इन गैसेस का जो कॉम्बिनेशन है, इन गैसेस की जो मिक्सिंग है वो कैसी होती है, होमोजेनस होती है। इसलिए एयर क्या है, mixture है डिफरेंट गैसेस का, लेकिन ये mixture कैसा है, होमोजेनस है। अच्छा, अब हम आ जाते हैं किसके ऊपर, अलॉयज के ऊपर। Alloys are homogeneous mixtures of two or more metals in the solid phase. For example, an alloy of zinc and copper and steel is an alloy of, uh, iron, carbon and other metals.
अच्छा देखो बेसिकली हुआ क्या कि यहाँ पे अलॉय के बारे में हमको बताया जा रहा है। जैसे कि हमने homogeneous mixture में पढ़ा है कि homogeneous mixture जो है ना जब भी बनता है तो उसमें वो हमेशा आपको केवल एक ही फेज में दिखाई देगा, या तो सॉलिड फेज में या लिक्विड फेज में या गैस फेज में। ऐसा नहीं होगा कि अगर एक homogeneous mixture बना है तो उस homogeneous mixture में आपको दो अलग-अलग फेजेस नजर आ रहे हैं। जब हम heterogeneous mixture पढ़ेंगे इसी सेशन में दो मिनट बाद, तो आपको ये पॉइंट और क्लियर होगा, क्योंकि heterogeneous mixture में पता है क्या होता है कि कंपोनेंट्स आकर के फॉर्मेलिटी में क्या करते हैं, कंबाइन करते हैं। तो जब भी एक heterogeneous mixture बनता है तो उसमें आपको एक से ज़्यादा स्टेट या एक से ज़्यादा फेज नज़र आ जाते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं homogeneous mixture की, तो थैंकफुली फॉर्चुनेटली यहाँ पे आप बोल सकते हो कि homogeneous mixture का आपको केवल एक ही फेज नजर आएगा। या तो homogeneous mixture सॉलिड फेज में होगा या लिक्विड फेज में होगा या गैशियस फेज में होगा, गैस फेज में, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करेंगे एयर की, तो एयर क्या है, homogeneous mixture है अलग-अलग टाइप की गैसेस का। तो एयर आप बोल सकते हो कि एयर एक homogeneous mixture है, तो ये mixture आपको कौन से फेज में नजर आता है, गैशियस फेज में नजर आता है। हमने बात करी किसकी, अ, अल्कोहल और वाटर की, तो दोनों ही क्या है, अलग-अलग लिक्विड्स हैं। तो इन अलग-अलग लिक्विड्स से, मिसिबल लिक्विड से जब एक mixture बना तो उस mixture में भी आपको केवल एक ही फेज दिखाई दिया, कौन सा फेज, लिक्विड फेज। जब हमने शुगर और पानी को आपस में कंबाइन किया तो दोनों ही सब्सटेंसेस का जो फेज था वो अलग-अलग था, लेकिन जब इनसे एक mixture बना, जब you know आप नमक भी ले सकते हो, शक्कर भी ले सकते हो, तो जो भी आपके पास आया है शुगर सोल्यूशन या सॉल्ट सोल्यूशन, दोनों ही टाइप के सोल्यूशन का जो फेज है वो क्या है, लिक्विड ही है। तो जब भी homogeneous mixture बनेगा तो आपको फेज एक ही मिलने वाला है। सिमिलरली जब हम बात करते हैं किसकी, अलॉयज की, तो अलॉयज आप बोल सकते हो कि ये भी homogeneous mixtures होते हैं। किसके, दो या दो से ज्यादा मेटल्स या नॉन मेटल्स के। जैसे कि हमारे पास क्या है, स्टील। स्टील क्या है, एक अलॉय होता है कार्बन का और आयरन का। स्टील में आप बोल सकते हो कि 98% आयरन होता है और 1.5% कार्बन होता है। इसके अलावा कुछ और भी मेटल्स होते हैं जिनका परसेंटेज, जिनका जो, अ, परसेंटेज कॉम्पोजिशन है वो कितना होता है, 0.5%, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आपको कुछ रॉड्स नजर आ रही होंगी, तो दिखने में तो लगेगा कि ये रॉड्स किसकी हैं, लोहे की हैं, जबकि ये रॉड्स लोहे की नहीं है, ये है किसकी, स्टील की। स्टील क्या है, एक अलॉय है जो कि एक मेटल और एक नॉन मेटल के कॉम्बिनेशन से बना है। कुछ और भी मेटल्स होते हैं, लेकिन मेनली आप बोल सकते हो कि स्टील को बनाने के लिए एक मेटल और एक नॉन मेटल का यूज किया गया है। 98% आयरन और 1.5% क्या, कार्बन, ठीक है। अब आप खुद ही बताओ, सपोज ये क्या है, हमारे पास एक स्टील की रॉड है, ठीक है। अब इस स्टील की रॉड में क्या आप मुझे बता सकते हो, या अगर ये समझ में नहीं आ रहा हो, पेन का एग्जाम्पल समझ में नहीं आ रहा हो, तो ये जो आपको स्टील की रॉड्स दिखाई दे रही हैं, जरा मुझे इन स्टील की रॉड्स को देख करके बताओ। आपके घर में भी बहुत सारे you know steel के आइटम्स होते हैं, आप उनको देख करके बता सकते हो, मतलब मैं आपसे पूछ रही हूँ ये सवाल कि क्या उन स्टील की आइटम्स या स्टील की रॉड्स को देख करके आप बता सकते हो कि उसमें आयरन कहाँ है और कार्बन कहाँ है? भाई मैंने आपको बता दिया ना कि स्टील बना होता है आयरन से और कार्बन से।
आयरन होता है 98% और कार्बन होता है 1.5%। तो भले ही आपको किसी भी स्टील के आइटम में कार्बन दिखाई ना दे क्योंकि उसका परसेंटेज जो है काफ़ी कम होता है, लेकिन आयरन तो नज़र आना चाहिए। क्यों नज़र आना चाहिए? क्योंकि आयरन तो 98% है। तो आप कोई भी स्टील का जो आइटम है, स्टील का बर्तन ले लो, कुछ भी ले लो, उसमें जा करके ये पता करो कि इसमें आयरन कहाँ है और कार्बन कहाँ है। क्या कर पाओगे? नहीं। क्यों नहीं कर पाओगे? क्योंकि डेफिनेटली स्टील को बनाने के लिए आयरन और कार्बन, एक मेटल और एक नॉन मेटल कंबाइन हुए हैं, लेकिन इनका ये जो कॉम्बिनेशन है ना, ये बहुत प्यारा है। क्यों? क्योंकि इनकी जो मिक्सिंग हुई है ना, वो कैसी हुई है? बहुत ही यूनिफॉर्मली मिक्सिंग हुई है, एक यूनिफॉर्म मिक्सिंग हुई है कि पूरी की, जैसे अगर आपके पास ये पूरी की पूरी क्या है, एक स्टील की रॉड है, तो इस पूरी स्टील रॉड में आयरन और कार्बन यूनिफॉर्मली मिक्स होते हैं, यानी कि कोई सेपरेशन बाउंड्री नहीं होती है कि आप बोलो कि देखो 1.5% कार्बन है ना, तो कार्बन आपको सिर्फ यहां दिखाई देगा, बाकी पूरे में आयरन होगा, ऐसा नहीं होता है। Through out the steel rod, या आप ये बोल सकते हो कि थ्रू आउट द mixture आपको आयरन और, अ, जो कार्बन है, अ, उनके जो एटम्स होंगे ना, वो कैसे दिखेंगे? यूनिफॉर्मली मिक्स्ड दिखेंगे। कि बस आप सोचो कि बस यहीं यहीं क्या होगा, कार्बन होगा, बाकी पूरा आयरन होगा, ऐसा नहीं होता है। पूरे रॉड में आपको आयरन मिलेगा और पूरी ही रॉड में आपको कार्बन मिलेगा। भले ही कार्बन का जो परसेंटेज है वो कैसा है, कम है, लेकिन कार्बन आपको पूरी स्टील की रॉड में उसकी लेंथ के अलोंग दिखाई देगा। ऐसा नहीं होगा कि बस एक तरफ आकर के कार्बन जो है ना जम गया है, बाकी पूरा आयरन, कि बस नाम कर दिया है कार्बन ने आकर के, देखो कि मैं स्टील, मतलब मैं आयरन के साथ में कंबाइन होकर के स्टील बना रहा हूं, ऐसा नहीं होगा। अगर मिक्सिंग हो रही है आयरन और कार्बन की तो एकदम प्रॉपरली होगी कि पूरी लेंथ के अलोंग आपको आयरन भी मिलेगा और कार्बन भी मिलेगा, आप उनके बीच में आपको कोई भी सेपरेशन बाउंड्री नजर नहीं आएगी कि बाउंड्री के इस तरफ कार्बन और इस तरफ आयरन। आई बात समझ में? तो अगेन जो अलॉय हमारे पास बना है स्टील, ये अलॉय क्या है, एक homogeneous mixture है। और ये जो homogeneous mixture है ये कौन सी फेज में है, सॉलिड। स्टील जो है वो अपने सॉलिड फेज में ही तो मिलता है। तो इस homogeneous mixture को बनाने के लिए तो अलग-अलग you know, elements आए थे, एक, एक था मेटल और दूसरा था नॉन मेटल, लेकिन फिर भी जो भी mixture बना वो कैसा बना, यूनिफॉर्म बना, homogeneous बना, और आप बोल सकते हो कि जो mixture है वो अपनी केवल एक ही फेज में आपको दिखाई दे रहा है, सॉलिड फेज में ही दिखाई दे रहा है। चलो अब कुछ और भी एग्जाम्पल्स देख लेते हैं अलॉयज के। सबसे पहले हमारे पास है क्या, ब्रोंज। वो जो ब्रोंज मेडल वगैरह बनते हैं ना, तो ब्रोंज क्या है, एक अलॉय ही है जिसको बनाने के लिए कॉपर लगता है और टिन लगता है।
कॉपर का जो परसेंटेज है वो वेरी करता है 78 से लेकर के 95 परसेंट तक और टिन का करता है 5 से लेकर के 22 परसेंट तक। लेकिन अगर कभी आप लोगों ने कॉपर you know वो कॉपर बोल रही हूँ, ब्रोंज मेडल कभी you know देखा हो या हो सकता है आपने जीता भी हो, तो ब्रोंज मेडल को मेडल को देख करके आपको ये नहीं लगेगा कि मैम ये हमारा क्या है, ब्रोंज मेडल है और ब्रोंज मेडल में ना हमें बस यहाँ पे इस वाले सेक्शन में टिन दिखाई दिया था और इस वाले में कॉपर दिखाई दिया था। ऐसा नहीं होता है। जो भी आपके पास ब्रोंज मेडल मेडल आता है या ब्रोंज की बनी हुई कोई भी चीज़ आती है, उसमें वो डेफिनेटली कॉपर और टिन के कॉम्बिनेशन से बनी है, मिक्सिंग से बनी है, लेकिन कोई सेपरेशन बाउंड्री अगेन दिखाई नहीं देती है कि बाउंड्री के इस तरफ जिंक, इस तरफ टिन होगा और इस तरफ क्या होगा, कॉपर होगा। नहीं, जो मिक्सिंग हुई है कॉपर और टिन के एटम्स की वो कैसी होती है, बहुत यूनिफॉर्म होती है। Through out the bronze medal आपको कॉपर और टिन के एटम्स मिलने वाले हैं। हर एक रीजन में आपको कॉपर और टिन के एटम्स दिखाई देंगे, मतलब मिलेंगे, दिखाई तो नहीं देते हैं क्योंकि होमोजेनियस कंपोनेंट्स के, मतलब homogeneous mixture के जो कंपोनेंट्स होते हैं उनको देखना मुश्किल होता है। लेकिन आप ये मान के चलिए कि अगर आ, कभी देखने का मौका मिला, ब्रोंज मेडल के अंदर झांकने का मौका मिला, तो आपको कॉपर और टिन के जो एटम्स हैं वो कैसे दिखेंगे, यूनिफॉर्मली मिक्स्ड ही दिखेंगे। चलिए फिर इसके बाद में क्या है, ब्रास। ब्रास भी क्या होता है, एक अलॉय होता है, ये बनता है कॉपर और जिंक से। ब्रोंज बनता है कॉपर और टिन से और ब्रास बनता है कॉपर और जिंक से, ठीक है। तो इसमें आप बोल सकते हो कि कॉपर का जो परसेंटेज है वो 60 टू 90 परसेंट होता है, जिंक का वेरी करेगा 10 से 35 परसेंट तक, ठीक है। तो ब्रास के हम बोलते हैं कि अलग अलग you know चीज़ें बनती हैं। आप बोल सकते हो कि जो बहुत सारे जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो ब्रास के ही बनते हैं। तो जब आप उन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स को देखोगे तो आपको बता दिया, चलो आपको बता दिया है कि भाई वो जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है ना वो किसका बना है, ब्रास का बना है। तो आप उस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को कहीं से भी जाके देख लो, ऊपर से, नीचे से, अंदर से, बाहर से, आपको कॉपर, मतलब बेसिकली आप बोल सकते हो कि उसमें जो है ना आपको कॉपर और जिंक के जो एटम्स होंगे ना वो सेपरेटेड नज़र नहीं आएंगे कि बस इधर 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 जो केवल हैंडल था ना, हैंडल में हमको सिर्फ और सिर्फ जिंक नज़र आया और बाकी पूरे में कॉपर नज़र आया, ऐसा नहीं होता है। Throughout the structure of that instrument copper और जिंक के जो एटम्स होते हैं वो कैसे मिलेंगे, यूनिफॉर्मली मिक्स्ड मिलेंगे। इसके अलावा स्टर्लिंग सिल्वर होता है। देखो जो प्योर सिल्वर है ना वो काफ़ी सॉफ्ट होता है, मतलब उसकी ज्वेलरी वगैरह बनाना थोड़ी सी मुश्किल होती है, है ना, क्योंकि अगर हम प्योर सिल्वर लेते हैं तो वो थोड़ा सा सॉफ्ट मेटल हो जाता है। तो सॉफ्ट मेटल में आप बोल सकते हो कि ऐसा ना हो कि आ, काम करते टाइम उस मेटल के साथ में जो है ना वो मेटल टूट ही जाए, तो इसीलिए थोड़ा सा उसमें जो है ना मिलावट कर देते हैं ताकि मजबूती आए थोड़ी सी आ, सिल्वर में, ठीक है।
तो स्टर्लिंग सिल्वर में आप बोलते हो कि 92.5% तो सिल्वर ही होता है और कॉपर 7.5% के करीब होता है। स्टर्लिंग सिल्वर के ही आपकी जो है ना ज्वेलरीज वगैरह बनती हैं, क्योंकि देखो वैसे तो सिल्वर बहुत ही सॉफ्ट, मतलब कंपेरेटिवली एक सॉफ्टर मेटल है ये, तो टूट सकता है काम करने में, तो लेकिन हमें ज्वेलरी में थोड़ी सी मजबूती चाहिए होती है, इसीलिए जो भी सिल्वर की you know jewellery वगैरह बनती है, सिल्वर के बर्तन बनते हैं, ज्वेलरी तो फिर भी थोड़ी सी you know bend हो जाती है, जैसे कि जो टो रिंग होते हैं, बिछिया वगैरह जो होते हैं, जो ब्रेसलेट होते हैं, वो तो फिर भी क्या होते हैं, सिल्वर के मुड़ जाते हैं, लेकिन स्टील के जो बर्तन होते हैं वो आपने देखा होगा कि कितने मजबूत होते हैं। नॉर्मल स्टील के बर्तन के समान ही जो है ना आपको सिल्वर के बर्तन दिखते होंगे। तो वहाँ पे सिल्वर इतना मजबूत क्यों हो पा रहा है, क्योंकि उसमें 7.5% के करीब क्या है, कॉपर है। तो आप बोल सकते हो कि प्योर सिल्वर को थोड़ी सी स्ट्रेंथ मिल जाती है कॉपर के आ जाने से। तो खैर जो भी आपके पास सिल्वर के you know वो हैं, स्टर्लिंग सिल्वर के आपके पास जो भी ज्वेलरी वगैरह हैं, उनको जब आप जाकर के देखोगे तो उसमें आपको सिल्वर और जो कॉपर है वो अलग-अलग नज़र नहीं आएंगे। जो मिक्सिंग हो रही है सिल्वर और कॉपर के एटम्स की वो कैसी होती है, यूनिफॉर्म हो रही है। इसके अलावा आप बोल सकते हो कि 18 कैरेट गोल्ड, 18 कैरेट गोल्ड को बन, गोल्ड को बनाने के लिए गोल्ड लगता है 75%, कॉपर लगता है 12.5% और सिल्वर भी लगता है 12.5%। क्यों? गोल्ड और सिल्वर की मुसीबत यही है कि ये दोनों काफ़ी सॉफ्ट मेटल होते हैं, ठीक है। काम के तो बड़े होते हैं कि ये मेलेबल भी होते हैं, डक्टाइल भी होते हैं, अगर आपको प्रॉपर्टीज़ याद हो तो मेलेबल हो जाएंगे, डक्टाइल हो जाएंगे, है ना। गोल्ड से तो हम बोलते हैं कि एक ग्राम दो ग्राम गोल्ड से जो है ना, एक ग्राम गोल्ड से आप दो किलोमीटर लंबा जो है ना तार बना सकते हो। तो काम के तो बहुत होते हैं दोनों, सिल्वर भी गोल्ड भी, कि शाइनी सरफेस होता है कि इनसे जो है ना हम ज्वेलरीज बना सकते हैं, प्लस मॉइस्चर से और आप बोल सकते हो कि एयर से ज़्यादा रिएक्ट भी नहीं करते हैं तो ख़राब भी नहीं होंगी ज्वेलरीज। लेकिन मुसीबत वही है ना कि थोड़े से सॉफ्ट होते हैं, तो मजबूती चाहिए ना जेवरों में, इसलिए हम क्या करते हैं कि प्योर गोल्ड और प्योर सिल्वर के जो ज्वेलरी होती है उसमें हम थोड़ी सी मिलावट कर देते हैं। जैसे कि जो 18 कैरेट गोल्ड है उसमें गोल्ड 75% होता है, कॉपर 12.5, 12.5% और सिल्वर कितना होता है वो भी 12.5%। तो इन दोनों के आ जाने से क्या होता है, गोल्ड को थोड़ा सा सहारा मिल जाता है, सपोर्ट मिल जाता है। अ, देखो अलॉयज जो होता है ना उनको बनाने का मकसद ही यही होता है कि हमारे पास जैसे कि अ, एक मेटल है, उसकी प्रॉपर्टीज़ हमें बहुत अच्छी लगती हैं और इसी के कारण हमने क्या करा है, उससे एक चीज़ बनाने का फैसला करा है, डिसीजन लिया है। लेकिन उस डिज़ायर्ड मेटल में कुछ ऐसी भी मतलब प्रॉपर्टीज़ जो हमें चाहिए हैं वो क्या है, मिसिंग है। तो हमने क्या सोचा कि यार वो जो दूसरा वाला एलिमेंट है ना उसके पास है वो वाली प्रॉपर्टीज़ जो कि हमको पसंद है, तो हम क्या करेंगे, दोनों को मिक्स कर देंगे।
तो जो भी डिजायरेबल, जो भी हमारी डिजायर्ड प्रॉपर्टीज है वो सब की सब कहाँ जाएँगी, एक ही mixture में आ जाएगी। और उसी mixture को हम क्या बोलते हैं, अलॉय बोलते हैं। तो अलॉय आप बोल सकते हो कि दो या दो से ज़्यादा मेटल्स का कॉम्बिनेशन होता है, या नॉन मेटल्स भी जो है ना उसमें आ जाते हैं। फिर इसके बाद में कास्ट आयरन, तो वही है बेसिकली, इसमें आयरन होता है 96 से 98% और कार्बन होता है 2 से 4%। तो बेसिकली बर्तन बनाने, बनाने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। आई बात समझ में? तो ये सारे एग्जाम्पल्स थे किसके, हमारे homogeneous mixtures के। तो अब हम आ जाते हैं heterogeneous mixtures के ऊपर कि a mixture is said to be heterogeneous if all the components of the mixture are not thoroughly mixed and there are visible boundaries of separation between them. कि बस कंपोनेंट्स ने सोचा कि एक mixture बनाना था तो चलो बना लेते हैं, लेकिन उनकी जो मिक्सिंग है वो यूनिफॉर्म मिक्सिंग नहीं है। नाम के लिए आकर के जो है ना बस मिक्स हो गए कि चलो बनाना था mixture तो आ जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है, इस एहसान से क्या होता है कि उनके बीच में, कंपोनेंट्स के बीच में सेपरेशन बाउंड्री नज़र आती है। और सेपरेशन बाउंड्री अगर नज़र आएगी तो हम बोलेंगे कि इस बाउंड्री के उधर पे एक कंपोनेंट है और दूसरे साइड में दूसरा कंपोनेंट है। तो a heterogeneous mixture does not have a uniform composition throughout. The composition, sorry, the component of heterogeneous mixture are either visible to the naked eye or under the microscope. तो अब जब कंपोनेंट्स प्रॉपरली मिक्स हुए ही नहीं है तो जिसके कारण क्या होगा, heterogeneous mixture के जो कंपोनेंट्स होते हैं वो नेकेड आई से दिख जाते हैं, या अगर नहीं भी दिख रहे हैं तो माइक्रोस्कोप के हेल्प से तो दिख ही जाते हैं। Therefore, there are, uh, visible boundaries of separation between the components of the heterogeneous mixture. तो जिसके कारण हम बोलते हैं कि heterogeneous mixture में, uh, visible boundaries होती हैं सेपरेशन की। बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, एक मुट्ठी रेत लो और एक मुट्ठी नमक ले लो या शक्कर ले सकते हो, दोनों को क्या करो, मिक्स करो। A mixture of sugar and sand is a heterogeneous mixture because different parts of the mixture will have different sugar sand composition. हमने क्या करा है, रेत, एक मुट्ठी रेत और एक मुट्ठी शुगर को आपस में मिक्स कर दिया है। तो यहाँ पे आपको क्लियरली ये जो mixture बना है इसमें क्लियरली आपको सैंड के you know particles नजर आ रहे होंगे और शुगर जो ग्रेन्स है, जो शुगर पार्टिकल्स हैं वो आपको अलग से नजर आ रहे होंगे। तो आपके, आप बोल सकते हो ना कि जैसे कि हम बोल रहे थे ना कि homogeneous mixture के जो कंपोनेंट्स होते हैं वो हमें नेकेड आई से विजिबल नहीं होते हैं, कि जैसे कि हमने अगर पानी में एक चम्मच शक्कर डाली है या पानी में एक चम्मच नमक डाला है तो वो जो शुगर या जो सॉल्ट सोल्यूशन बना है क्या उसमें आपको नमक या शक्कर दिखाई देगा? नहीं दिखाई देगा। लेकिन यहाँ पे जो आपने mixture बनाया है, यहाँ पे जो आपने mixture बनाया है इसमें आपको नमक, शक्कर, सैंड सब बराबर दिखाई देंगे। माइक्रोस्कोप की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, बच्चा भी आकर के बता देगा कि ये जो भैया ने या दीदी ने mixture बनाया है इसमें नमक है और सॉल्ट है या शुगर है और, अ, मतलब नमक है या सैंड है या शुगर है या आप बोल सकते हो कि सैंड है। आई बात समझ में? चलो Chalk or sand particles in water is a heterogeneous mixture. Smoke is a heterogeneous mixture of carbon particles in air. तो देखा जाए तो एयर में हम बोलते हैं कि कई सारी गैसेस प्रेजेंट होती हैं, लेकिन क्या इन गैसेस के बीच में आपको सेपरेशन बाउंड्री नजर आती है क्या कि इस बाउंड्री के इधर पे ऑक्सीजन होगी और इस बाउंड्री के इधर पे कार्बन डाइऑक्साइड होगी? तो अगर हमें ऑक्सीजन लेनी है तो हम कहाँ जाएंगे, इस वाले रीजन में एयर के जहाँ पे क्या होगी, ऑक्सीजन होगी। और अगर हमें कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करनी है, एक्सहेल करना है, तो हम क्या करेंगे, इस वाले रीजन में आ जाएंगे एयर के जहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड होगी, तो वहीं पे जाकर के कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर देंगे। ऐसा नहीं होता है, इसीलिए एयर को हम क्या बोल रहे हैं, homogeneous mixture बोलते हैं, अ, गैसेस का, डिफरेंट गैसेस का, कि बहुत सारी गैसेस आकर, आकर के क्या होती है, आपस में कंबाइन होती हैं। अब गैसेस जो आकर के कंबाइन हो रही हैं उनका जो परसेंटेज है कॉम्पोजिशन का वो अलग-अलग हो सकता है, है ना, जैसे कि हमने पढ़ा भी है। तो कॉम्पोजिशन उनका अलग-अलग होगा, लेकिन गैसेस की जो मिक्सिंग होती है वो आपस में बहुत ही क्या होती है, प्रॉपरली होती है, क्योंकि कोई सेपरेशन बाउंड्री आपको नजर नहीं आएगी कि यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड, यहाँ पे ऑक्सीजन, यहाँ पे आर्गन, यहाँ पे नाइट्रोजन, ऐसा नहीं होता है, यूनिफॉर्म मिक्सिंग होती है। लेकिन हाँ, तो एयर में आप बोल सकते हो कि एयर क्या हो गया, एक homogeneous mixture हो गया, लेकिन इस homogeneous mixture में अगर क्या आ जाए, एक स्मोक आ जाए, तो स्मोक अलग से दिखाई देता है कि नहीं देता? तो इसीलिए बोला गया है कि स्मोक क्या है, एक heterogeneous mixture होता है कार्बन पार्टिकल्स का इन एयर। तो एयर तो हमें आप बोल सकते हो कि इतनी होमोजेनस होती है कि हमें दिखाई नहीं देती है, लेकिन अगर इसी एयर में क्या आ गया, स्मोक आ गया, तो स्मोक आपको अलग से दिखाई देता है, क्योंकि स्मोक क्या है, heterogeneous mixture है कार्बन पार्टिकल्स का इन एयर। सिमिलरली अगर हम बात करेंगे चॉक, अ, की, अ, मतलब आपने क्या लिया है, चॉक पाउडर लिया है, ठीक है, चॉक पाउडर को आपने कहाँ डाला है, पानी में डाला है। तो जैसे ही आप पानी में चॉक पाउडर को डालोगे, डिसॉल्व करोगे और उसको स्टर करोगे, तो पहले तो जो पूरा का पूरा पानी है वो चूने के समान हो जाएगा, लेकिन पाँच मिनट बाद जब आप उस सोल्यूशन को पूरा छोड़ दोगे, पाँच मिनट बाद जब आप उसको आकर के देखोगे ना, तो पूरे के पूरा जो रेत सॉरी जो सा-, अ, चॉक पाउडर होगा ना, वो पानी में नीचे जाकर के सेटल हो जाएगा। आई बात समझ में कि आप पानी में क्या कर रहे थे, चॉक पाउडर डिसॉल्व करने की कोशिश कर रहे थे, तो जब आपने डिसॉल्व किया उस समय पूरा का पूरा जो पानी है वो चूने की तरह सफ़ेद हो गया, लेकिन जब पाँच मिनट के लिए उस mixture को अनडिस्टर्ब्ड छोड़ा तो पूरा का पूरा जो चॉक पाउडर है वो पानी के नीचे आकर के सेटल हो गया। तो आपको कुछ ऐसा नज़ारा देखने को मिलेगा कि ये क्या है, ग्लास है, ठीक है, और ग्लास में आप बोल सकते हो कि इधर पे क्या है, पूरा का पूरा चॉक पाउडर है और इधर पे क्या है, पूरा का पूरा पानी है। तो इनके बीच में आप बोल सकते हो कि इस तरह की एक सेपरेट, अ, मतलब एक सेपरेशन बाउंड्री नजर आती है कि बाउंड्री के इस तरफ क्या होगा, चॉक पाउडर, और बाउंड्री के उस तरफ क्या होगा, पानी होगा। एक बेस्ट एग्जाम्पल आपके सामने इमेज में दिया गया है कि हमने एक बीकर में क्या करा है, तेल डाला है, पानी डाला है और रेत डाली है, सैंड डाली है। तो आप देख सकते हो कि अपनी अपनी डेंसिटी के हिसाब से तीनों ही कंपोनेंट्स क्या हो चुके हैं, mixture में जाकर के सेटल मतलब अरेंज हो चुके हैं। कि रेत के जो कण होते हैं वो सबसे भारी होते हैं तो वो सबसे नीचे जाकर के सेटल हो गए हैं। पानी थोड़ा सा हल्का होता है तो वो रेत के ऊपर आ चुका है। पानी से भी हल्का कौन होता है? तेल, तो तेल सबसे ऊपर वाली लेयर को पकड़ करके बैठ चुका है। तो हमने करा क्या था, हमने तो बड़े अच्छे से बीकर में तेल, पानी और ये क्या बोलते हैं सैंड, इन तीनों को ही मिक्स करवाने की कोशिश करी थी। लेकिन हुआ क्या कि जैसे ही mixture को हमने पाँच मिनट के लिए छोड़ा, तीनों के तीनों क्या हो गए हैं, अपनी अपनी लेयर बना करके एक दूसरे से सेपरेट हो गए। अब ये बताओ, कहने को तो ये mixture बना है कि नहीं बना? ऐसा थोड़ी होना होगा कि आ, पानी और जैसे कि हम अल्कोहल और पानी के लिए बोलते हैं कि वो क्या होते हैं, मिसिबल लिक्विड्स होते हैं। सिमिलरली जो हमारे आ, हमारे पास कुछ इमिसिबल लिक्विड्स भी होते हैं जो कि आपस में उनकी इतनी ज़्यादा कट्टी होती है कि वो आपस में फ्रेंडशिप करते ही नहीं है। For example oil and water, oil and water के लिए हम बोलते हैं कि दोनों कैसे हैं, इमिसिबल लिक्विड्स हैं। मिसिबल का मतलब क्या है कि अच्छी तरीके से मिक्स हो जाना। तो अल्कोहल और पानी क्या है, मिसिबल लिक्विड्स हैं, आपस में मिक्स हो जाते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं तेल और पानी की, तो ये दोनों इमिसिबल लिक्विड्स हैं, यानी कि आपस में ये इनकी दोस्ती होती ही नहीं है। तो कहने को तो एक ही बीकर में तेल और पानी है, पड़े हुए हैं, दोनों ही है, और दोनों ने क्या करा है, एक mixture भी बनाया हुआ है। लेकिन इस mixture में आपको क्लियर कट क्या दिखाई दे रहा है, एक सेपरेशन बाउंड्री नजर आ रही है कि बाउंड्री के नीचे पानी और बाउंड्री के ऊपर क्या होगा, तेल होगा। ऐसा थोड़ी ना होता है भाई। माना कि दोनों लिक्विड्स कैसे इमिसिबल हैं, मिक्स नहीं हो रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये भी तो नहीं होगा ना कि अगर हम एक बीकर में पानी और तेल को डालेंगे तो तेल उचक करके बाहर आ जाएगा कि हट मैं नहीं रहता पानी के साथ में। ऐसा नहीं होता। रहेंगे तो वो सेम बीकर में, यानी कि mixture तो वो बनाएंगे, लेकिन mixture कैसा बनाएंगे, mixture ऐसा बना लेंगे कि सामने वाले को बता दे कि देखो तुम्हारी वजह से हम मिक्स तो हो गए हैं, लेकिन मिक्सिंग की हमने सिर्फ फॉर्मेलिटी करी है, क्योंकि mixture तो हमको बनाना है ना, चाहे जो भी हो जाए, चाहे हमारी कितनी भी आपस में लड़ाई क्यों ना हो, लेकिन mixture तो हमको बनाना है ना। तो हमने कैसा mixture बनाया है कि हम साथ में हैं भी, लेकिन हमारे बीच में क्या है, एक सेपरेशन बाउंड्री है कि बाउंड्री के उस तरफ पानी और बाउंड्री के इस तरफ मैं, यानी कि ऑयल। आई बात समझ में? तो अब यहाँ पे आपको ये जो heterogeneous mixture बना है तेल, सैंड और पानी का, इसमें आपको दो अलग-अलग फेजेस नजर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? homogeneous mixture में हम बोलते हैं कि हमको केवल एक ही फेज नजर आता है, चाहे वो अलॉय हो, चाहे वो एयर हो, है ना, चाहे वो शुगर सोल्यूशन हो, चाहे वो कुछ भी हो। तो homogeneous mixture में आपको केवल एक ही फेज नजर आएगा mixture का। वो फेज सॉलिड भी हो सकता है जैसे कि अलॉय में होता है, लिक्विड भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है जैसे कि एयर में हो सकता है। लेकिन जब हम बात करते हैं heterogeneous mixture की, तो heterogeneous mixture में आपको दो फेज नजर आ सकते हैं। देखो ना, इस mixture में क्या आपको रेत नजर नहीं आ रही है? तो ये रेत क्या है? ये रेत इस mixture का सॉलिड फेज बना रहा है।
और जो तेल और पानी है ये दोनों ही mixture के लिक्विड फेज बना रहे हैं। तो एक ही mixture में आपको दो दो फेजेस नजर आ रहे हैं, सॉलिड फेज भी और लिक्विड फेज भी। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि homogeneous mixture में केवल एक ही फेज आपको नजर आता है, लेकिन heterogeneous mixture में ऐसा नहीं होता है, दो फेजेस नजर आ सकते हैं, दिखाई दे ही रहा है। ये रहा एक सॉलिड फेज और ये रहा क्या, एक लिक्विड फेज। आई बात समझ में? चलिए आगे बढ़ें क्या। A mixture of two immiscible liquids is also heterogeneous mixture. For example, a mixture of a petrol and water, या आप ऑयल और पानी भी ले सकते हो, is a heterogeneous mixture because petrol and water do not mix and hence from two sep and and hence ये फॉर्म होगा, and hence form two separate layers, that is they have visible boundaries of separation. तो जैसे कि आपको नजर आ रहा है, एक गिलास पानी में तेल और पानी डाला था और पानी से हल्का होता है तेल, तो सेपरेशन बाउंड्री बनाई, एक आप बोल सकते हो कि you know एक लाइन बनाई और उस लाइन के ऊपर पूरा का पूरा जो तेल है वो जाकर के एक लेयर में बैठ चुका है। तो आपको दो अलग-अलग लेयर्स दिखाई दे रही हैं, एक ये है ऑयल की लेयर और ये क्या है, एक पानी की लेयर। चलिए, ये सिर्फ पेट्रोल की बात नहीं है, ये आप कोई भी ऑयल ले लो, कोकोनट ऑयल ले लो, डीजल ले लो, यूज्ड पाम ऑयल ले लो, कुकिंग वाला जो पाम ऑयल है वो ले लो जिसको अभी आपने यूज़ नहीं किया है, फ्रेश ही है, इंजन ऑयल ले लो, है ना, यूज्ड इंजन ऑयल ले लो, आप कोई भी तरह का ऑयल ले लो, पेट्रोल हो, डीजल हो, इंजन ऑयल हो, पाम ऑयल हो, कोकोनट ऑयल हो, किसी भी तरह का जो तेल है ना वो पानी के साथ में मिक्स होने ही नहीं वाला। आप देख सकते हो कि हमने अलग-अलग बीकर्स में अलग-अलग तरह के ऑयल डाले हैं, पाम ऑयल, इंजन ऑयल, और उन सभी बीकर में हमने साथ में पानी भी डाला है। तो हर बार यही हो रहा है कि पानी जो है नीचे बैठ रहा है, मतलब पानी नीचे है और पानी के ऊपर तेल ने अपनी अलग सी क्या करी है, लेयर बनाई है और उसी लेयर में पूरा का पूरा तेल बैठा हुआ है, चाहे वो कुकिंग ऑयल हो, डीजल हो, इंजन ऑयल हो, या बोल सकते हो कि कोकोनट ऑयल हो। तो बेसिकली आप बोल सकते हो कि ऑयल और पानी के बीच में ना कस के दुश्मनी होती है कि चाहे कुछ भी हो जाए हमें फ्रेंडशिप करनी नहीं है, हमें मिक्स होना ही नहीं है। कहने को तो हम साथ में हैं भाई, ये mixture ही तो बने, सबके सब क्या है, heterogeneous mixture है ना, इन सभी के बीच में आपको सेपरेशन बाउंड्री दिखाई दे रही है कि बाउंड्री के इस तरफ पानी और बाउंड्री के उस तरफ तेल। तो कहने को तो mixture बना है, ऐसा नहीं होगा कि जो ऑयल है वो mixture से बाहर निकल करके आ जाएगा कि मैं नहीं रहूँगा पानी के साथ में, है तो वो अभी भी, लेकिन कैसा है, अलग अलग है। तो मिक्सिंग फॉर्मेलिटी में हुई है, नाम की मिक्सिंग हो गई है, ठीक है। तो इसी के साथ में mixtures का जो कंसेप्ट है वो होता है कंप्लीट, मतलब हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं हुआ है। आप बोल सकते हो कि mixtures क्या होते हैं हमें ये समझ में आ गया है, types of mixtures हमें समझ में आ गए हैं। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में जहां पर हम properties of mixtures को करेंगे डिस्कस। जैसे हमने कंपाउंड्स की प्रॉपर्टीज पढ़ी थी वैसे ही हम बात करेंगे mixtures की प्रॉपर्टीज के ऊपर। तब तक आप क्या करोगे, विजिट कर लो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnet brains dot com. जैसे आप उसको सर्च, मतलब गूगल पे टाइप करके सर्च करोगे आपके सामने आ जाएगी हमारी ऑफिशियल वेबसाइट। जब आप विजिट करोगे हमारी ऑफिशियल वेबसाइट तब आपके सामने आएगा ये वाला पेज जहाँ पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform, जहाँ पर आपके प्ला-, आप, जहाँ पर आपके क्लास, अ, क्लास ट्वेल्थ से लेकर के किंडरगार्टन तक के सभी कोर्सेज होंगे अवेलेबल। और अब तो NTSE भी आ चुका है भाई। NTSE का टॉपिक देखो, जब इस पेज को आप और स्क्रॉल करोगे तो आपके पास ऑप्शन आएगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का, जहां पे आपके पास सबसे पहले NTSE का ही क्या आएगा, ऑप्शन आएगा। जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे या टैप करोगे तो NTSE के सभी जो सब्जेक्ट्स हैं आपको नज़र आने लगेंगे। केमिस्ट्री पढ़ने के लिए आप जैसे ही केमिस्ट्री पे क्लिक करोगे, टैप करोगे तो आपके सामने खुल जाएगा ये वाला पेज जहाँ पे लिखा रहेगा NTSE chemistry by Vibhuti Khare. तो अभी तक हमने क्या करा है, देखो पूरा जो science Subject है हमारा उसका हमने सिलेबस ओवरव्यू किया है, है ना। फिर इसके अलावा हमने केमिस्ट्री सेक्शन का जो फर्स्ट Chapter है matter एंड इट्स क्लासिफिकेशन वो पूरा कर लिया है। सेकेंड Chapter हम, अ, स्टार्ट कर चुके हैं। तो सपोज अगर आपको केमिस्ट्री सेक्शन एकदम शुरुआत से देखना है या आपको ये पता करना है कि भाई पूरे science Subject का सिलेबस क्या है, तो आप क्या करोगे, सिलेबस ओवरव्यू वाले, अ, वीडियो पे क्लिक करोगे। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने खुल जाएगा क्या, सिलेबस ओवरव्यू वाला लेक्चर। फिर इसके बाद में ओवरव्यू आपने देख लिया, समझ में आ गया कि क्या-क्या पढ़ना है आपको केमिस्ट्री, अ, पूरे science Subject में कौन-कौन से चैप्टर्स। तो फिर आपने डिसाइड किया कि यार आज ही से हम क्या करेंगे, अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे और फर्स्ट Chapter देखेंगे। तो इसके लिए आप क्या करोगे, नेक्स्ट वीडियो को जो है ना टैप कर दोगे। तो नेक्स्ट वीडियो से क्या होगा, हमारे फर्स्ट Chapter का matter एंड इट्स क्लासिफिकेशन का जो फर्स्ट वीडियो होगा, जो फर्स्ट लेक्चर होगा इंट्रोडक्शन वाला, वो आपके सामने खुल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, अ, NTSE की जो Stage 1 की जो प्रिपरेशंस हैं वो स्टार्ट कर सकते हो हमारी ऑफिशियल को, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करके, ठीक है। तो फ़ायदा क्या होता है कि यहाँ पे ना, अ, आपके लिए लेक्चर्स को सर्च करना काफ़ी कन्वीनियंट होता है। आपकी हमेशा कंप्लेंट होती है कि मैम आपके Subject की प्लेलिस्ट नहीं मिलती है यूट्यूब पर, मिलती भी है तो सीक्वेंस काफ़ी ऊपर नीचे होता है वीडियोस का, तो हमें कन्फ्यूजन हो जाती है कि कौन से के बाद में कौन सा देखना है। तो जब आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करते हो तो ऐसा यहाँ पे आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे सभी लेक्चर्स एकदम प्रॉपरली सीक्वेंस में अरेंज्ड मिल जाते हैं, नोट्स भी अवेलेबल होते हैं और ब्रेक या एड्स वगैरह भी नहीं आते हैं। तो देखना, लेक्चर्स को देखना, वीडियोस को देखना आपके लिए काफ़ी you know annoying नहीं होता है, कन्वीनियंट हो जाता है। इसके अलावा आप क्या करोगे, ये जो हमारा टाइम टेबल है ना, इसको अपने दिमाग में बिठा लोगे। फ्राइडे, सैटरडे, संडे, इन तीनों दिन आपकी NTSE की क्लासेस लगती हैं। सुबह 10 बजे से क्लासेस शुरू हो जाती हैं, 10 बजे से science लगता है, 1 बजे से मैथ्स, 4 बजे से मैथ और 7 बजे से सोशल science, ठीक है। तो ये टाइम टेबल अपने दिमाग में बिठा लीजिए। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में और नेक्स्ट सेशन में हम mixtures की प्रॉपर्टीज़ को करेंगे डिस्कस। अ, तब तक आप क्या करेंगे, do visit our official website magnet brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.